हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने एजुकेशन चैनल Education Genius में तहे दिल से स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज इस Video में हम nuclear command authority nuclear command authority N C A के बारे में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में चर्चा करेंगे। आज इस Video में हम न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के बारे में जानेंगे कि जो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है उसका क्या कार्य होता है और यह क्या कार्य करती है। दोस्तों, इस Video को अंत तक जरूर देखना क्योंकि यह Video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। इससे पहले मैंने स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड यानी कि जो रणनीतिक सामरिक बल कमांड है उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल में Video बनाई है। यदि आप स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ आई बटन में क्लिक करके आप स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के बारे में जान सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के बारे में। Nuclear command authority N C A Bharat की जो अथॉरिटी है वो रिस्पॉन्सिबल है command, control and operational decision जो कि regarding Indian nuclear weapons, Bharat के जो परमाणु हथियार प्रोग्राम है उसके ऑपरेशन के लिए, उसके कमांड के लिए, उसके कंट्रोल के लिए जो भी डिसीजन है, जो भी कार्य किया जाता है वो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के द्वारा किया जाता है। ये कंप्राइजेज है पॉलिटिकल काउंसिल जो कि हेड की जाती है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा, प्रधानमंत्री जी के द्वारा, और एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है जिसको हेड किया जाता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के द्वारा, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होते हैं एन एस ए जी उनके द्वारा। जो श्री नरेंद्र मोदी जी माननीय प्रधानमंत्री वो अभी हेड हैं इंडियाज न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के, पॉलिटिकल हेड। इंडिया का जो फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट किया गया था वो कंडक्ट किया गया था अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को, जिसका कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धा। उसके बाद इंडिया ने जो अनदर सीरीज थी टेस्ट की पोखरण में, टेस्ट रेंज में, वो की राजस्थान स्टेट में उन्नीस सौ अठानवे में, जिसमें इंक्लूड था कि एक थर्मोन्यूक्लियर टेस्ट जिसका कोड नेम था operation Shakti. India has an extensive civil and military nuclear programme which includes at least ten nuclear reactors. यानी कि इंडिया का जो extensive civil and military nuclear programme है जिसके अंदर एटलीस्ट दस जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं वो इंक्लूड हैं, यूरेनियम माइनिंग इंक्लूड है एंड माइनिंग साइट्स इंक्लूड हैं, हैवी वाटर प्रोडक्शन इंक्लूड है, facilities and uranium enrichment plant, fuel fabrication facilities and extensive nuclear research capabilities. ये सभी जो भारत का military and civil nuclear programme है उसके अंदर ये सभी चीज़ इंक्लूड की गई हैं।
Though India has not made any official statement, यानी कि भारत ने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं बनाई है। उसका जो साइज है, न्यूक्लियर आर्सेनल है, उनका जो साइज है, कितने नंबर्स हैं, क्या संख्या है न्यूक्लियर वेपन्स की, ऐसी भारत के द्वारा कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट, ऑफिशियल लिस्ट है जो वो जारी नहीं की गई है। लेकिन जो डिफरेंट कंट्रीज़ हैं वो एस्टिमेट करते हैं और इंडिकेट कर सकते हैं कि इंडिया के पास समवेयर एक सौ पचास से लेकर तीन सौ न्यूक्लियर वेपन्स तक प्रेजेंट हैं। चार जनवरी दो हज़ार तीन को cabinet committee on security C C S ने political council and executive council of N C A constitute की थी। जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है वो इसका ओपिनियन देती है पॉलिटिकल काउंसिल को, जो कि अथोराइज होती है एक न्यूक्लियर अटैक जब डीम्ड नेसेसरी, यानी कि जब ऐसा लगे कि अभी नेसेसरी है और न्यूक्लियर अटैक किया जाना चाहिए, तब जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसके द्वारा उसका जो ओपिनियन होता है वो पॉलिटिकल काउंसिल जिसको हेड किया जाता है माननीय प्रधानमंत्री के द्वारा उसको वह ओपिनियन दिया जाता है जो अथोराइज होती है न्यूक्लियर अटैक के लिए अगर डीम्ड नेसेसरी हो तो। वाइल जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसको चेयर्ड किया जाता है जो national security adviser N S A जी होते हैं उनके द्वारा इसको एग्जीक्यूटिव काउंसिल को चेयर्ड किया जाता है, और जो पॉलिटिकल काउंसिल है उसको चेयर्ड किया जाता है माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा। ये मैकेनिज्म वॉज इम्प्लीमेंटेड, ये इम्प्लीमेंट किया गया था इंश्योर करने के लिए कि जो इंडियन न्यूक्स हैं वो remain firmly in the civilian control, civilian control में रहे, and that there exists a sophisticated command and control C two mechanism होना चाहिए कि जो प्रिवेंट कर सके उसके एक्सीडेंटल और अनऑथोराइज यूज को बचाने के लिए। इसीलिए जो पॉलिटिकल काउंसिल है उसका गठन किया गया था। ये ऐसा मैकेनिज्म बनाया गया है जिसके अंदर जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसको ओपिनियन देना होता है अपना पॉलिटिकल काउंसिल को, और जो पॉलिटिकल काउंसिल होती है फिर वो पूरा ओपिनियन सुनने के बाद में फिर पॉलिटिकल काउंसिल के द्वारा डिसीजन लिया जाता है जो भी उस टाइम नेसेसरी महसूस होता है। अब स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड, इसके ऊपर वैसे भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल में मैं बता चुका हूँ और मैंने इसका पहले लिंक भी दिया है। यदि आप जानना चाहते हो पूरा स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड एक्चुअली में है क्या, क्या करता है और किस लिए यह बनाया गया, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। लेकिन थोड़ा बहुत मैं इसके बारे में यहाँ पे भी बता देता हूँ। जो डायरेक्टिव्स हैं जो डायरेक्टिव्स हैं एनसीए के, वो ऑपरेशनलाइज किए जाते हैं स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा। यानी कि जो एनसीए है, न्यूक्लियर जो कंट्रोल अथॉरिटी है भारत की, जो कमांड अथॉरिटी है, वो जो इसको स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड है एस एफ सी, इसको डायरेक्शन देती है कि जो भी ऑपरेशन करना होता है न्यूक्लियर वेपन्स को लेके, वो सारे के सारे जो डायरेक्टिव्स हैं वो स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड को दिए जाते हैं, जो कि अंडर the control of एक कमांडर इन चीफ होता है स्ट्रेटेजिक फोर्सेस का।
और जो कि रैंक होती है थ्री स्टार ऑफिसर होता है, उसकी जो ट्राई सर्विस हाई रैंक होती है, इंचार्ज होता है मैनेजमेंट का और एडमिनिस्ट्रेशन का, tactical and strategic nuclear forces का। जो NCA है उसको देखा जा सकता है एज एक फर्स्ट स्टेज के रूप में इन the development of एक effective and robust command and control के लिए। एंड जो इंडिकेशंस एंड वार्निंग है I N W systems and infrastructure for its strategic nuclear forces के लिए, इसके रूप में इसको देखा जा सकता है। अब हम बताएंगे कि डिलीवरी ऑफ वेपन्स क्या है। जो करंट स्टेटस है डिलीवरी सिस्टम का इंडियन nuclearweapons के लिए वो अनक्लियर है और वो हाईली क्लासिफाइड है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा गहरा है और बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड ही उसके बारे में पता होता है। जो इंडिया है developed and tested nuclear weapons, जो इंडिया के द्वारा डेवलप और टेस्ट किए जा चुके हैं nuclearweapons, वो डिलीवर्ड किए जाते हैं on Prithvi and Agni missiles. Although जो इसका एक्सटेंट है एंड ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस है इस रिस्पेक्ट में वो भी अभी तक अनक्लियर है कि ये सब कुछ होता कैसे है। इंडिया ने जो फर्स्ट टेस्ट किया था एक सौ पचास किलोमीटर रेंज पृथ्वी वन उन्नीस सौ अट्ठासी में, उसके बाद दो सौ पचास किलोमीटर रेंज पृथ्वी टू उन्नीस सौ छियानवे में, और फिर पृथ्वी मिसाइल्स को इंडक्ट किया गया इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के अंदर by its early to mid nineties, यानी कि उन्नीस सौ नब्बे के मिड तक फिर जो पृथ्वी मिसाइल्स हैं उनको इंडक्ट किया गया। India was slow to develop the Agni missiles. Bharat थोड़ा स्लो था अग्नि मिसाइल्स को डेवलप करने के लिए, लेकिन जो फर्स्ट टेस्ट था अग्नि टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन उसका उन्नीस सौ नवासी में, और जो सेकंड स्टेज है दो हज़ार किलोमीटर रेंज अग्नि टू उसको उन्नीस सौ निन्यानवे में टेस्ट किया गया, और सिंगल स्टेज सात सौ किलोमीटर रेंज अग्नि वन को दो हज़ार एक में, और तीन हज़ार किलोमीटर रेंज की जो थ्री स्टेज अग्नि थ्री है उसको दो हज़ार छह में टेस्ट किया गया, और जो अग्नि फोर है विद ए रेंज ऑफ चार हज़ार किलोमीटर के साथ में उसको टेस्ट किया गया दो हज़ार ग्यारह में। जो अग्नि फाइव है उसको एक एस्टिमेटेड रेंज है जिस जो कि बिटवीन है पाँच हज़ार से आठ हज़ार के बीच में, ये भी एस्टिमेटेड है, इसका एग्जैक्ट नहीं पता कि जो अग्नि फाइव है उसकी एग्जैक्ट रेंज कितनी है। इसको टेस्ट किया गया था दो हज़ार बारह में, जबकि चाइना तो यहाँ तक भी मानता है कि जो अग्नि फाइव है उसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है, वो लगभग पूरे चाइना को कवर कर सकती है। जो सक्सेसर अग्नि सिक्स है वो अभी अंडर डेवलपमेंट के है, और एक स्पेक्युलेटेड जो रेंज है अग्नि सिक्स की हम जो मान सकते हैं जो स्पेक्युलेटेड रेंज है वो लगभग दस हज़ार किलोमीटर है। India had few nuclear weapons prior to the availability of these missiles, यानी कि इन जो मिसाइल्स हैं इनकी अवेलेबिलिटी होने से पहले इंडिया हैड कुछ फ्यू nuclearweapons भी थे इंडिया के पास में, specially the Agni. It is एक probable that the current Indian nuclear weapons inventory includes weapon design for delivery using airplane से।
मतलब कि जो ये प्रोबेबल है कि जो current Indian nuclear weapons inventory है उनके अंदर इंक्लूड है कि जो वेपन्स है उनको इस हिसाब से डिजाइन किया जाए कि जो उनकी डिलीवरी है वो एयरप्लेन्स हैं उनके द्वारा भी की जा सके। इस हिसाब से अभी इंडिया के न्यूक्लियर वेपन्स को इन्वाइट इन्वेंट किया जा रहा है। जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेज हैं वो ऑपरेट्स जो डसाल्ट राफेल है, डसॉल्ट राफेल जो कि कैपेबल है कैरिंग आउट करने के लिए न्यूक्लियर अटैक्स का, उसको ऑपरेट कर रही हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेज। जो मिग ट्वेंटी सेवन है एंड जैकवार है उसको ओरिजिनली डिसाइड किया डिजाइन किया गया था परफॉर्म करने के लिए ग्राउंड अटैक मिशंस को, and would require only modest modification, जो मोडेस्ट मॉडिफिकेशन है वो रिक्वायर है टू डिलीवर न्यूक्लियर वेपन्स को डिलीवर करने के लिए भी। जो इंडियन एयरफोर्स है वो ऑपरेट करती है several other older and less capable types of जो ग्राउंड अटैक के एयरक्राफ्ट है उनको यूज करती है, ऑपरेट करती है, which would seem rather less likely candidate for delivering, जो कि थोड़े से हल्के महसूस होते हैं न्यूक्लियर वेपन्स को डिलीवर करने के लिए। MiG twenty nine, Sukhoi S U thirty M K I and Mirage two thousand उसको ओरिजिनली डिजाइन किया गया परफॉर्म करने के लिए air to air combat missions, though they could potentially to be modified to deliver air drop nuclear weapons. मतलब उनको पोटेंशियली मॉडिफाइड किया जा सकता है डिलीवर करने के लिए एयर ड्रॉप न्यूक्लियर वेपन्स को। अब ये जो इंडिया और पाकिस्तान है, भारत और पाकिस्तान के द्वारा उनकी जो ओन न्यूक्लियर हॉटलाइन है उसको सेटअप किया गया था संडे को बीस जून दो हज़ार चार को। दोस्तों उम्मीद है कि आपको न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के बारे में काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये एक बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है और इसके बारे में बहुत ही कम डिटेल्स अवेलेबल हैं। तो जो भी था वो मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल में समझाया है और उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ नहीं आया तो आप एक बार दोबारा ज़रूर देखें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।